नमस्कार दोस्तों Drupal 7 Hindi में आपका सवागत है दोस्तों पिछले वीडियो में हमने बात की थी अपने यूरल एलियास पर जो कि हमने एक अपाउट आस के लिए सेट किया था दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक नए मडूल के लिए जो कि है पात आटो जो कि हमारे urls alias को automatic जो हम set कर सके उस पे बेस्ट पहले हमें उस module को डाउनलोड करना पड़ेगा उसके लिए रूपल डाट और जी पर जाएए आप उस module को आप सर्ज कर लिजे पाथ आटो module पे क्लिक कर जीजे सर्ज कर दीजे पाथ आटो ये इसकी कुछ डिटेल हैं कि ये कैसे वर्क करता है ये आप पड़ लीचे कि अब मडूल यूज कर रहे हैं तो उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि उसकी वर्किंग क्या है ये उस पे कुछ रिक्वार्मेंट्स हैं दोस्तों ये डिपेंडेंसी हैं कि अगर हमें पाथ आटो मडूल यूज करना है तो उसके लिए हमें ये दो और मडूल ने लोकल पे मसीन पे या अपनी प्रोड़क्शन साइड या किसी भी डवलेप्मेंट के लिए इंस्टाल करने पड़ेंगे ये डिपेंडेंसी से ये कर नहीं है और ये कुछ रिकम मडूल है जो कि इस टाइप से ही वर्क करते हैं या इस कैटिगरी में याते हैं यहां पर आपको इससे रिलेटेड ये अगर कोई इसूस हैं तो आप वो सम्बिट कर सकते हैं एक्सपर्ट आपको यहां पर यह पूरी मतलब पूरा इस मडूल का स्टेटस आपको यह साइड बार पे इसका दिखाई देगा तो दोस्तों हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं और इसके लिए हमें टोकन भी डाउनलोड करना पड़ेगा सी टूल्स हम पहले कर चुके हैं अपने वीडियो में तो अगर आ आप डूपल सेवन पे हैं तो अपना रिकमेंडेट वर्जन रिलीज जो मडूल है उस पे आप वो डाउनलोड कर जिए दोनों डाउनलोड हो गए हमें चाहिए टोकन और पाथ इसको हम अपनी प्रोजेक्ट की डिरेक्टरी में जाएंगे यह रहा अपनी डूपल वेबसाइट पे दोस्तों मैं बता दूँ यह जो जो अपनी प्रोजेक्ट के अंदर जस्ट जाके आपको जो मडूल का फोल्डर मिलता है वो फोल्डर पे आप कंट्रिबूट जो आप डाउनलोड मडूल करते हैं वो यहां पेस्ट ना कीजिए क्योंकि यह जितने भी आपके जो यह मडूल हैं यह सब कोर के मडूल है इस पर किसी भी टाइप का कुछ भी इंप्लिमेंटेशन या इंट्रिकेशन कुछ भी मत कीजिए आपको अगर कोई अपना custom module आपने बनाया है या कोई contribute module आप यूज़ कर रहे हैं उसके लिए आप site के अंदर जाहिए all के अंदर जाहिए और ये modules का folder है यहाँ पर आप वो दोनों paste कीजिए extract कर लेते हैं delete आप site पर जाते हैं modules को enable कीजिए search कीजिए यह देखिए यह requirements यहाँ भी दिखाता है कि यह किस पर dependencies की है enable करते हैं यह देखिए you must enable the token module to install path auto continue कीजिए अब दोनों module आपके path auto और token दोनों आपके install हो गए enable हो गए configuration में जाहिए url alias अब देखिए यहां दोस्तों कुछ नए tabs आयां पर pattern setting bulk generation delete alias जो कि अभी जब हमने path auto install किया तब यह हमें features मिले अब दोस्तों यहां पर pattern की बात करते हैं जो कि हम बात कर रहे थे कि किसे साब से हम pattern set कर सकते हैं जैसा हम चाहें देखिए यह इस type का pattern है कि जब हम भी कुछ create करेंगे content तो वो content slash node title जो भी हम title set करेंगे वो अब यहां पर आएगा अगर हम चाहते हैं अपनी content type जो हमारा article है उसके लिए हम कुछ content pattern set करना चाहते हैं तो हम यहां pattern set कर देगा अगर आप यह सारे blank रखेंगे तो यह default जो pattern है content का वो ही सब पर apply होगा वो ही article पर apply होगा basic page पर apply होगा blog पर apply होगा ठीक है basic page के लिए हम change कर लेते हैं ताकि example को आज और अच्छे से जान सकें basic कर देते हैं note id रख देते है note title यहां पर दोस्तों यह एक प्रकार का token है कि हमने पहले देखा कि हमें जब path auto install करते हैं तोकन भी install किया कि अगर आप चाते हैं कि जो मैंने कभी पाइचांस हमने कोई block create किया तो current date के लिए जब वो create हुआ तो उसके लिए आप यह सारे pattern दी हैं तो यह आप use कर सकते हैं current page current user कि किस user ने create किया तो उसको भी आप अपने url alias पे set कर सकते हैं यह notes है notes की सारे tokens है तो अगर आपको इसको use करना है तो इस तरीके से आप इसको copy कीजिए इस तरीके से आप set कीजिए यहाँ पर और कुछ करने की ज़रुत नहीं है slash याद रुकिए आगर slash नहीं भी देना चाहते हैं तो वो इस type से set करेगा तो इस type से url बनेगा ठीक है नोर id हटा देते हैं क्योंकि नोर id में numeric value जाएगी मैंने के वहला आपको बस token set करना सिखाया इस तरीके से basic pages कर लेते हैं save कर देते हैं configuration save हो चुकी अब content पर जाते हैं अब basic page देखिए slash about us उसके लिए दोस्तों अभी हमें इसको update करना पड़ेगा url अपने जितने भी अपने content बना है उनको update करने पड़ेगे तो यहाँ पर आप check box पर क्लिक कीजिए update url alias update कीजिए यह देखिए 4 update आगे आपके जो आपके चार notes है वह update हो गए अब दोस्तों जो url pattern बन रहा है वह देखिए basic page slash about us यह देखिए basic page slash about us यह बना है अब दोस्तों आप अगर कोई content add करते हैं तो जो आपका pattern वहाँ set है वह उसी हिसाब से आएगा जो आपने अपने pattern में auto path में url alias में pattern पर यहाँ पर आपने जो set की है जो जिस content type के लिए आपका set करना चाहते हैं वह यहाँ पर आप set कर सकते हैं bulk generation है कि आपको अगर आपको किसी content में आपने कोई pattern set किया है तो जो old url है वह आपके update हो जाएंगे जब आप यहाँ से इसको select करके update करेंगे किसी url alias को अगर आपको delete करना है तो आप इसको bulk में delete कर सकते हैं कि जैसे अगर ने कंटेंट डिलीट करणओ तो यहां से चार कंटेंट डिलीट हो जाएंगी जो कि हम ने add किये हुए है ठीक है तो दोस्तों यह वीडियो था कि हम अपने auto path पर कैसे path auto पर कैसे work करें और कैसे अपने pattern set कर सके जो कि SEO friendly पे हम जैसा चाहें वैसा हमें पैटन यूरल मिले तो दोस्तों इस वीडियो मितने रखते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए तब तक के लिए नमस्कार